My dear friend, railway special practice set का यह प्रैक्टिस सेट नंबर 27 है। इसमें रेलवे के प्रीवियस ईयर पेपर को संकलित किया गया है। जैसा कि आप एग्जाम पैटर्न भी देख रहे हैं, वह पुराने पैटर्न पर ही बेस्ड है। मैं जितना भी स्टैटिक प्रश्न करवाता हूँ, कुछ उसी तरह के या वही प्रश्न फिर से रिपीट हो रहे हैं। तो आपसे मेरा अनुरोध है, अगर आप चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बिल को दबा लें, वीडियो को दोस्तों के बीच में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आज का पहला प्रश्न है, राज्यसभा का पहला अध्यक्ष था। सही आंसर है डॉक्टर एस राधाकृष्णन। जो राज्यसभा के अध्यक्ष होते हैं वह हमारे उपराष्ट्रपति के पद पर भी होते हैं। अभी हमारे राज्यसभा के जो अध्यक्ष हैं वह एम वेंकैया नायडू हैं। उसी तरह पहले अध्यक्ष जो थे वह उस समय के तत्काल उस समय के जो उपराष्ट्रपति थे यानी डॉक्टर एस राधाकृष्णन, वो पहले अध्यक्ष थे। अगर हम बात करें राज्यसभा के उपाध्यक्ष की, तो पहले जो उपाध्यक्ष थे वो एस बी कृष्णमूर्ति राव, यह पहले उपाध्यक्ष थे। और अभी जो हमारे उपाध्यक्ष हैं राज्यसभा के वह हैं हरिवंश नारायण। अगर लोकसभा की बात करें तो लोकसभा के पहले अध्यक्ष जो थे वह जी वी मावलंकर थे और पहले उपाध्यक्ष जो थे वह अनंत सैनम अयंगर थे। अनंत सैनम अयंगर ये लोकसभा के पहले उपाध्यक्ष थे और जी वी मावलंकर लोकसभा के पहले अध्यक्ष थे। भारत के राष्ट्रपति के कार्यकाल का कार्यकाल है, यानी भारत के राष्ट्रपति का, का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? तो यह पाँच वर्षों का होता है। सभी को मालूम है, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, इन सभी का कार्यकाल जो होता है वह पाँच वर्षों का होता है। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा निम्नतम लिंग अनुपात है? तो जो 2011 की जनगणना के अनुसार जो निम्नतम लिंग अनुपात वाला राज्य है वह हरियाणा है। अगर बात करें अधिकतम लिंगानुपात वाला राज्य 2011 की जनगणना के अनुसार तो वह केरल था। निम्न में से कौन सा दुनिया में न्यूनतम घनी आबादी वाला स्थान है? तो ग्रीनलैंड, यह द्वीपों का समूह है, रेयरली पॉपुलेशन यहाँ पर पाए जाते हैं, तो ग्रीनलैंड में सबसे कम घनी आबादी रहती है।
सर्दियों के मौसम में बोए जाने वाली फसलों को डैश फसलें कहते हैं। तो सर्दियों के मौसम में जो फसलें बोई जाती है उन्हें हम रबी फसल कहते हैं। रबी फसल में गेहूं, सरसों ये सभी रबी फसल होते हैं और इनकी बुआई अक्टूबर नवंबर सर्दी के मौसम में होती है और काटा जो जाता है वह अप्रैल मई में काटा जाता है। रोलर कोस्टर की सवारी में कौन सा बल कार्य करता है? Centrifugal force, centripetal force, gravitational force, अभिलंब या नॉर्मल। मैं पहले आपको रोलर कोस्टर का पिक्चर दिखाता हूँ। ये पिक्चर जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं इसे ही रोलर कोस्टर कहा जाता है। कभी अप जाता है फिर नीचे आता है। यह एक मतलब सर्कल पूरा करता है, किसी भी तरीके का घुमावदार होके भी यह सर्कल पूरा करता है। तो आपसे पूछा गया है कि कौन से फोर्स के कारण यह वर्क करता है। सही आंसर होगा बी नंबर, यानी सेंट्रीपीटल फोर्स। जो केंद्र की तरफ लगने वाला बल होता है उसे हम अभिकेंद्री बल कहते हैं और जो केंद्र के बाहर की तरफ बल लगता है उसे हम सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कहते हैं, अपकेंद्री बल कहते हैं। तो अभिकेंद्री मतलब केंद्र की तरफ लगने वाला बल, अपकेंद्री मतलब बाहर की तरफ, केंद्र से बाहर की तरफ लगने वाला बल। तो रोलर कोस्टर की सवारी में जो बल लगता है वह सेंट्रीपीटल फोर्स अभिकेंद्री बल होता है, जिसमें सभी नोड्स यानी जो डिवाइस वगैरह होता है, ये बात हो रही है कंप्यूटर नेटवर्किंग की, तो जिसमें सभी नोड्स सीधे तौर पर एक केंद्रीय कंप्यूटर से जुड़े होते हैं वह लोकल एरिया नेटवर्क, उस लेन को क्या कहा जाता है। लेन के डिफरेंट टाइप होते हैं, ring topology, bus topology, star topology. तो आपको पूछा गया है कि जितने अन्य कंप्यूटर हैं या डिवाइस हैं वह सेंट्रल डिवाइस के साथ अगर जुड़े हों तो इसे हम क्या कहते हैं। तो सही आंसर होगा सी नंबर, यानी इस संरचना को हम स्टार टोपोलॉजी कहते हैं, स्टार टोपोलॉजी कहते हैं। स्टार का जो सिंबल होता है उसे भी आप देखिए तो वो सेम मिलता है, बीच के कंप्यूटर से अन्य कंप्यूटर जुड़े हो रहना। टकला माकन रेगिस्तान कहाँ पाया जाता है, यानी कहाँ पर है? Saudi Arabia, Namibia, China, America. यह उस देश का एक प्रसिद्ध रेगिस्तान है, टकला माकन रेगिस्तान, और कई बार एग्जाम में पूछा गया है। स्टैटिक तो मैं जितना करवाता हूँ उससे ज़्यादा नहीं पूछा गया है अभी तक के एग्जाम में। अगर स्टैटिक की बात करें तो आप मेरे प्रैक्टिस सेट को देख सकते हैं, उसी से प्रश्न आए हैं।
तो सही आंसर होगा सी नंबर यानी चाइना। चीन में टकलामाकन रेगिस्तान स्थित है। नई दिल्ली को देश की राजधानी कब बनाई गई थी? 1908 ईस्वी में, 1910 ईस्वी में, 1911 ईस्वी में, 1914 ईस्वी में। तो सही आंसर होगा सी नंबर यानी 1911 ईस्वी में नई दिल्ली को देश की राजधानी बनाई गई थी। 1911 ईस्वी सही आंसर होगा। कैबिनेट मिशन, जिसमें 1946 में एक कैबिनेट मिशन तैयार, योजना तैयार किया गया, निम्न इसमें से निम्नलिखित गणमान्य व्यक्तियों में से कौन शामिल थे? यानी 1946 के कैबिनेट मिशन। देखिए, कैबिनेट मिशन और क्रिप्स मिशन में बच्चे कंफ्यूज होते हैं। क्रिप्स मिशन 1942 ईस्वी में आया था, जबकि कैबिनेट मिशन 1946 ईस्वी में आया था। तो उसमें कौन शामिल थे? Mohammad Ali Jinnah, Sir Pethick Lawrence, Clement Attlee, Lord Mountbatten. सही आंसर होगा बी नंबर यानी सर पेंथिक लॉरेंस यह कैबिनेट मिशन योजना में शामिल थे। स्टर्लिंग सिल्वर के न्यूनतम हजारवें भाग की शुद्धता क्या है? 916, 925, 935, 950। तो यहाँ पे सही आंसर होगा बी नंबर 925। मैं पहले डिफाइन करता हूँ, फिर आपको समझ में आएगा ये प्रश्न क्या पूछ रहा था। स्टर्लिंग सिल्वर जो होता है वह एक तरह का एलॉय होता है, एक तरह का मिश्र धातु होता है, जिसमें सिल्वर यानी चांदी और किसी अन्य मेटल को मिला के बनाया जाता है। तो मैं परसेंटेज में बताता हूँ, यानी 100 में बताता हूँ, 92.5% उसमें सिल्वर होता है और 7.5% अन्य मेटल। अन्य मेटल बोले तो ज़्यादातर अगर इस्तेमाल किया जाता है वह कॉपर का ही इस्तेमाल किया जाता है। तो 92%, 92.5% सिल्वर और 7.5% कॉपर को मिलाकर यह स्टर्लिंग सिल्वर मजबूती के लिए बनाया जाता है। तो यहाँ पे आपको पूछा गया है हजारवा में कितना है इसका शुद्धता, तो वह 925 ही होगा। तो यहाँ सही आंसर होगा बी नंबर। सूर्य के फोटोस्फीयर से उत्पन्न होने वाली ऊर्जा के संक्षिप्त विस्फोटों को क्या कहते हैं? ये सभी प्रश्न रेलवे के पूछे गए प्रश्न हैं। तो फोटोस्फीयर जो बाहरी परत होता है वहाँ से उत्पन्न होने वाली ऊर्जा के संक्षिप्त विस्फोटों को क्या कहा जाता है? सोलार एनर्जी, सौर प्राज्वाल्य, सनस्पॉट या फिर सोलार विंड।
तो यहाँ सही जो होगा वो बी नंबर होगा, सोलार फ्लेयर्स कहा जाता है सूर्य के फोटोस्फीयर से उत्पन्न होने वाली ऊर्जा के संक्षिप्त विस्फोट को। तो यहाँ पे जो स्क्रीन पे आपको ब्राइटनेस दिख रहा है वो सोलार फ्लेयर्स के ही कारण है, सौर विस्फोट के ही कारण। यह परत जो सूर्य का सतह होता है उस पे यह स्पॉट होता है। अचानक कहीं का प्रकाश जो होता है सोलार, हम लोग को तो नंगी आंखों से दिखाई नहीं देता है, बट टेलीस्कोप के द्वारा इसे देखा गया है कि सूर्य के किसी पार्ट में अचानक ब्राइटनेस बढ़ जाता है, तो वो किसके कारण होता है? सोलार फ्लेयर्स के कारण होता है। तो बी नंबर आपका सही आंसर होगा, सौर प्राज्वाल्य। यूएन कंज्यूमर बिल में परिभाषित अधिकारों में उपभोक्ता अधिकार निम्न में से कौन सा नहीं है? यानी यूनाइटेड नेशन के द्वारा कंज्यूमर बिल पास किया गया उसमें उपभोक्ता अधिकार कौन सा नहीं है, यानी उपभोक्ता को कौन सा अधिकार नहीं दिया गया। भारत में भी उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम बनाया गया है, आपको इसमें भी पूछा जाता है। 1986 उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986, जिसमें कुछ अधिकार दिए जाते हैं उपभोक्ताओं को। जो भी आप सामान खरीदते हैं उसमें एमएसपी क्या होता है, एमआरपी क्या होता है, इस तरह की बातें पर कुछ अधिकार दिए जाते हैं। तो यहाँ पे आपको बताना है कौन सा यूएन कंज्यूमर बिल में सम्मिलित नहीं है। चयन करने का अधिकार, सुरक्षा का अधिकार, प्रतियोगिता का अधिकार, निवारण का अधिकार। तो यहाँ पे आपका सही आंसर होगा सी नंबर, यानी प्रतियोगिता का अधिकार। जो भी कंज्यूमर्स होते हैं उन्हें कंपटीशन का अधिकार नहीं दिया गया है, जबकि अन्य सभी अधिकार दिया गया है। चयन करने का अधिकार, सुरक्षा का अधिकार, निवारण का अधिकार। एक एमएस एक्सेल सीट पर काम करते वक्त समय एक कक्ष में कोई फॉर्मूला दर्ज करने के लिए फॉर्मूला से पहले क्या आना चाहिए? यानी जब आप एम एस एक्सेल पर काम कर रहे होते हैं, एक्सेल पर वर्क कर रहे होते हैं, तो आपको जो फॉर्मूला डालना रहता है उससे पहले किस सिंबल का उपयोग किया जाता है? At the rate, equal to, star या फिर एंड। तो यहाँ सही आंसर होगा बी नंबर, यानी इक्वल टू साइन का इस्तेमाल किया जाता है एम एस एक्सेल सीट पर कार्य करते वक्त फॉर्मूला दर्ज करने में। Equal to sign B number सही आंसर होगा। किस देश के प्रधानमंत्री के निवास को टेम्पल ट्रीज कहा जाता है? किस देश के प्रधानमंत्री के निवास को टेम्पल ट्रीज कहा जाता है? नेपाल, म्यांमार, श्रीलंका, बांग्लादेश।
तो सही आंसर होगा सी नंबर, यानी श्रीलंका के प्रधानमंत्री के निवास को टेम्पल ट्रीज कहा जाता है। तो श्रीलंका के प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति भी आपसे पूछे जा सकते हैं। श्रीलंका के जो प्रधानमंत्री हैं वह हैं महिंद्रा राजपक्षे, जो पहले भी थे और बाद में उनके बड़े भाई वो बने हैं श्रीलंका के राष्ट्रपति। उनका नाम है गोटबाया राजपक्षे। यानी श्रीलंका श्रीलंका के प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति दोनों आपस में भाई हैं। श्रीलंका के जो प्रधानमंत्री हैं उनका नाम है महिंद्रा राजपक्षे और श्रीलंका के जो राष्ट्रपति हैं उनका नाम है गोटबाया राजपक्षे। तिरुक्कुरल नामक प्रसिद्ध ग्रंथ के संकलनकर्ता कौन है? कालिदास, तिरुवल्लुवर, कबीर, मीराबाई। यह तमिल साहित्य का एक बुक है। आपको बताना है तिरुकुल्लु कुरल का नामक जो प्रसिद्ध ग्रंथ है उसके संकलनकर्ता कौन है? तो यहाँ पे सही आंसर होगा बी नंबर, तिरुवल्लुवर। यह तिरुक्कुरल नामक प्रसिद्ध ग्रंथ के संकलनकर्ता हैं। निम्नलिखित में से कौन सी एक अमूर्त परिसंपत्तियां हैं? अमूर्त परिसंपत्तियां मतलब होता है कि इनटचेबल, जिसे हम टच नहीं कर सकते हैं, वैसा जो होता है वह परिसंपत्ति कौन सी है? साख, गुडविल, रिसीवेबल जो वस्तु आप प्राप्त कर सकते हैं, स्टॉक्स या फिर कैश। इसमें से कौन सी अमूर्त परिसंपत्तियां हैं? तो सही आंसर होगा ए नंबर, यानी गुडविल जो है, जो आपका क्रेडिट होता है जिससे आपको उधारी मिल सकता है, वो एक छूने वाली वस्तु नहीं है। देखिए, जितने भी इमोशंस से जुड़े चीज़ें होती है वो सभी अमूर्त संपत्तियां, अमूर्त धरोहर कहलाती है। और जितने भी चीज़ें होती है जिसे आप टच कर सकते हैं वो सारे मूर्त परिसंपत्तियां कहलाती है। तो यहाँ पे साख, गुडविल जो है यह एक अमूर्त परिसंपत्ति है। मीथेन के जलने पर क्या होता है? कार्बन मोनोऑक्साइड गैस निकलती है, कार्बन डाइऑक्साइड रह जाती है, कार्बोनेट बनता है, कार्बन डाइऑक्साइड और पानी निकलता है। सी एच फोर मीथेन के जलने से क्या होता है? तो सही आंसर होगा डी नंबर, यानी कार्बन डाइऑक्साइड और पानी निकलता है। C O two and H two O का फॉर्मेशन होता है मीथेन के जलने के फलस्वरूप। एन एच आर सी राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? J S Verma, K Ramaswamy, Govinda Sharma, H L Dattu.
नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग। तो सही आंसर है डी नंबर, एच एल दत्तू को। यह सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश थे, इन्हें राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया। भारतीय संविधान के अनुसार कितनी भाषाओं को कार्यालयी भाषा का दर्जा दिया गया है? पंद्रह, अठारह, बाईस, पच्चीस। तो सही आंसर होगा सी नंबर, यानी संविधान के अनुसार बाईस भाषाओं को ऑफिशियल लैंग्वेज का दर्जा दिया गया है। 1930 में प्रथम राष्ट्रमंडल खेल, जिन्हें तब ब्रिटिश अंपायर गेम्स के नाम से जाना जाता था, कहाँ खेला गया था? देखिए, राष्ट्रमंडल खेल जो होता है, राष्ट्रमंडल देशों के बीच में ही खेला जाता है और राष्ट्रमंडल देश कॉमनवेल्थ नेशन वे आते हैं जो कभी ब्रिटेन के गुलाम थे। तो ब्रिटेन के गुलाम देश, बस नाम सिर्फ चेंज कर दिया गया, उसका नाम बदल दिया गया, कॉमनवेल्थ गेम। अब पहले क्या नाम था? ब्रिटिश एम्पायर गेम्स। नाम से ही क्लियर है कि ये ब्रिटिश क्राउन का के अंदर जितने भी देश हैं उनके बीच होने वाला खेल है। तो राष्ट्रमंडल का मतलब ये है कि ब्रिटिश क्राउन्स के अंदर जितने देश जो ब्रिटेन के उपनिवेश रहे थे उन देशों के बीच का होने वाला खेल। और सबसे पहली बार कब हुआ था? 1930 ईस्वी में। कहाँ पे हुआ था आपको ये बताना है। Hamilton, London, Sydney, Manchester. तो सही आंसर होगा ए नंबर, हैमिल्टन में हुआ था 1930 ईस्वी में। निम्नलिखित में से किस देश में सिंधु नदी प्रवाहित नहीं होती है? भारत, पाकिस्तान, चीन, अफगानिस्तान। बहुत ही कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, सही से आंसर दीजिएगा। तो सही आंसर है डी नंबर, यानी अफगानिस्तान से होकर सिंधु नदी प्रवाहित नहीं होती है। चीन, पाकिस्तान और भारत से होकर यह प्रवाहित होती है। एक ऑक्सीजन परमाणु में कितने संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं? दो, छः, आठ, सोलह।
तो यहाँ जो सही आंसर होगा वो बी नंबर होगा। एक ऑक्सीजन परमाणु में टोटल जो होते हैं वह छः संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं। कितने? छः छः संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं। यूरिया का निर्माण कहाँ होता है? मानव शरीर की बात हो रही है। यूरिया जो मूत्र में मिला हुआ निकलता है, तो वह यूरिया का निर्माण कहाँ पर होता है? अग्नाशय, यकृत, छोटी आंत, गुर्दे। सही आंसर है बी नंबर, यानी यकृत में जो आपका लीवर होता है वहाँ पे ही यूरिया का निर्माण होता है। एक प्रश्न पूछा जाता है कि शरीर में किस जगह पर जहर जो होता है उसका पता लगाया जाता है, तो वह भी यकृत को ही देख के पता लगाया जाता है कि जहर से मौत हुई है या किसी अन्य चीज़ों से, या लैब के द्वारा टेस्ट किया जाता है। आवर्त सारणी के न्यूनतम प्रतिक्रियाशील तत्व हैं संक्रमण धातु, क्षारीय भूधातु, उत्कृष्ट गैस या फिर क्षारीय धातु। आवर्त सारणी से भी प्रश्न देखने को मिले हैं। तो न्यूनतम प्रतिक्रियाशील तत्व कौन सा होता है? सही आंसर होगा सी नंबर, उत्कृष्ट गैस, जो helium, neon, argon, krypton, xenon जो लास्ट में होते हैं वह उत्कृष्ट गैस होते हैं और वही सबसे कम प्रतिक्रियाशील होते हैं। जब सीधे ऊपर की ओर फेंका जाता है किसी चीज़ को, एक पत्थर को, तो जब वह शीर्ष पर पहुंच जाता है तो उसका क्या होता है, उसके साथ क्या होता है? किसी चीज़ को अगर आप ऊपर फेंकते हैं, जब वो अपने लास्ट पॉइंट पे पहुंच जाता है, जितना ऊंचाई जा सकता है वहाँ पे पहुंच गया, तो उसके साथ क्या होगा? पहला है वेग और त्वरण शून्य हो जाते हैं। वेग शून्य होता है, त्वरण लगभग 10 मीटर पर सेकंड होता है। वेग लगभग 10 मीटर पर सेकंड होता है और त्वरण शून्य हो जाता है। वेग लगभग 10 मीटर पर सेकंड होता है और त्वरण समान बना रहता है। तो यहाँ पे सही आंसर बी नंबर, वेग लगभग शून्य हो जाता है तथा त्वरण 10 मीटर पर सेकंड होता है। जब आप ऊपर की तरफ फेंकते हैं तो उसमें काइनेटिक एनर्जी होता है, लेकिन ऊपर जाके जब वो स्थिर होता है तो उसका वेग शून्य हो जाता है और वो एनर्जी त्वरण के रूप में 10 मीटर पर सेकंड हो जाता है और फिर वह नीचे की ओर गिरने लगता है।
भारतीय पुरुषों की वाटर पोलो टीम ने एशियाई खेलों में किस वर्ष स्वर्ण पदक जीता था? 1970 ईस्वी में, 2010 ईस्वी में, 1951 या फिर 1982 ईस्वी में। वाटर पोलो टीम ने एशियाई खेल में कब स्वर्ण पदक जीता था? ये सभी कुछ प्रश्न हैं जो पिछले एनटीपीसी में पूछे गए हैं। हो सकता है आगे एग्जाम में ऐसे प्रश्न पूछे जाएं। तो यहाँ सही आंसर होगा सी नंबर, यानी 1951 में पुरुषों की वाटर पोलो टीम ने एशियाई खेल में स्वर्ण पदक जीता था। निम्नलिखित में से किसे बीसीसीआई के एथिक्स ऑफिसर के रूप में नियुक्त किया गया? यहाँ पे जो भी ऑप्शन है वो पुराने ऑप्शन है। मैं आपको बताता हूँ अभी बीसीसीआई के एथिक्स ऑफिसर कौन हैं। अभी जो हमारे बीसीसीआई के एथिक्स ऑफिसर हैं उनका नाम डीके जैन है। निम्नलिखित में से कौन सा जानवर का एक तीव्र वायरल रोग, जानवरों के द्वारा तीव्र वायरल रोग है जो मनुष्यों में एक संक्रमित जानवर के काटने से फैलता है? हीमोफीलिया, कैंसर, रेबीज, गलसुआ। इससे आप सभी परिचित हैं। यह जानवरों के द्वारा संक्रमण होने वाला रोग है। अगर जानवर रेबीज रोग से पीड़ित है तो फिर आदमी को भी वह संक्रमण होगा। तो सही आंसर होगा सी नंबर, यानी रेबीज। आप देखते होंगे जब कुत्ता काट लेता है तो उसके बाद बहुत सारे इंजेक्शन्स दिए जाते हैं, उसका एक कोर्स होता है, उतना कोर्स पूरा किया जाता है। वो इसके लिए क्योंकि अगर उस जिस डॉग ने आपको काटा है अगर वो रेबीज से संक्रमित होगा तो आपको भी वह बीमारी होगी और वह खतरनाक बीमारी होती है। जल शोधन में कौन सी प्रक्रिया का प्रयोग किया जाता है? यानी जो प्यूरिफिकेशन ऑफ वाटर किया जाता है उसमें किस प्रक्रिया का प्रयोग, जितने भी आप वाटर फिल्टर आर ओ वगैरह देखते हैं, रिवर्स ऑस्मोसिस उसका नाम ही होता है, आप वहाँ से भी समझ सकते हैं। जल शोधन में कौन सी प्रक्रिया का प्रयोग किया जाता है? ऑस्मोसिस, रिवर्स ऑस्मोसिस, साइटोलाइसिस या टर्गर प्रेशर। तो आंसर मैंने बता ही दिया बी नंबर। इसीलिए उस जिससे आप पानी पीते हैं आप बोलते हैं ना आर ओ वाटर है क्या, यानी रिवर्स ऑस्मोसिस प्रक्रिया के द्वारा शुद्ध किया गया वाटर है। बी नंबर सही आंसर होगा। हम लोग जाने अनजाने में साइंटिफिक वर्ड का यूज करते हैं आर ओ। एम एस डॉस के लिए प्रथम कंप्यूटर वायरस का औद्योगिक मानक नाम क्या है? हार्ट, ब्रेन, नर्व, वेन. यह पहला कंप्यूटर वायरस है जो कि M S DOS, D O S, disk operating system, कभी-कभी आपको इसका फुल फॉर्म भी पूछा जाता है, उस पर पाया गया यह वायरस था, तो उसका नाम क्या है?
तो सही आंसर होगा बी नंबर यानी ब्रेन। यह एम एस डॉस के लिए प्रथम कंप्यूटर वायरस का औद्योगिक नाम है। वे मेटल डिटेक्टर जिनसे होकर हाई हाईवे हवाई अड्डों पर लोग गुजरते हैं, वह किसके द्वारा संचालित होते हैं, यानी किस लॉ के द्वारा संचालित होते हैं? आप जो भी एयरपोर्ट पे जाते होंगे या फिर रेलवे स्टेशन पर भी अब लगा होता है और मेटल डिटेक्टर होता है जिससे होके आपको पास करना होता है, तो वह किस लॉ पर काम करता है? Civil law, Newton's law, Faraday law, Coulomb's law. यह आंसर से ही क्लियर है। सही आंसर होगा सी नंबर यानी फैराडे के लॉ पर यह वर्क करता है। चोल राजवंश के अंतिम शासक कौन थे? Rajaraja Chola three, Rajendra Chola three, Vijayalaya Chola या फिर कोलुथुंगा चोल थ्री। चोल राजवंश के अंतिम शासक कौन थे? तो सही आंसर होगा बी नंबर यानी राजेंद्र चोल जो हैं वह चोल राजवंश के अंतिम शासक थे, राजेंद्र चोल थ्री। पोलियो वैक्सीन की खोज किसके द्वारा की गई थी? आइजैक न्यूटन के द्वारा, मैरी क्यूरी के द्वारा, जोनास सॉल्क के द्वारा या जॉन ई सॉल्क, आपको कहीं कहीं लिखा हुआ मिलेगा, अल्बर्ट आइंस्टीन के द्वारा। पोलियो वैक्सीन की खोज किसके द्वारा किया गया था? सही आंसर है सी नंबर जोनास सॉल्क या जॉन ई सॉल्क के द्वारा पोलियो वैक्सीन का खोज किया गया था। दुनिया का पहला कृत्रिम उपग्रह जो 83.6 किलोग्राम के एक बीच बॉल के आकार का था, किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? दुनिया का पहला कृत्रिम उपग्रह जिसका वजन 83.6 किलोग्राम था, किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? पहला ही इंफॉर्मेशन काफ़ी है आंसर देने के लिए। अमेरिका, चीन, सोवियत संघ, फ्रांस। तो सही आंसर होगा सी नंबर यानी सोवियत संघ के द्वारा पहला कृत्रिम उपग्रह प्रक्षेपित किया गया था, जिसका वजन 83.6 किलोग्राम था। इंग्लिश चैनल को तैरकर पार करने वाली पहली भारतीय महिला कौन सी थी? रश्मि शर्मा, रूपाली रेपाले, आरती साहा, शिखा टंडन।
तो यहाँ पे आपका सही आंसर होगा सी नंबर, यानी आरती साहा इंग्लिश चैनल को तैरकर पार करने वाली पहली भारतीय महिला हैं। सी नंबर आरती साहा। उन्नीस सौ उनचालीस में इंडियन नेशनल कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किसका गठन किया? यहाँ से दो क्वेश्चन बनते हैं। इंडियन नेशनल कांग्रेस को सुभाष चंद्र बोस ने कितने ईस्वी में छोड़ा? तो 1939 ईस्वी में। और छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस संस्था का गठन किया? तो आपको आंसर देना है। पहला ऑप्शन है forward bloc, Swaraj party, socialist party या फिर गदर पार्टी। सही आंसर होगा ए नंबर, यानी फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना सुभाष चंद्र बोस ने किया था। पहला एंग्लो बर्मी युद्ध कब हुआ था? 1892, 90, 1893 में, 85, 86 में, 24, 26 में या फिर 52, 53 में। पहला एंग्लो बर्मीस युद्ध कब हुआ था? तो यहाँ पे सही आंसर भी सी नंबर होगा, यानी nine eighteen twenty four twenty six में पहला एंग्लो बर्मी युद्ध हुआ था। सी नंबर आपका सही आंसर। कर्क रेखा निम्नलिखित राज्यों में से किससे होकर नहीं गुजरती है? तो आपको मालूम ही होगा। सही आंसर है डी नंबर, यानी मणिपुर से होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती है। अन्य सभी राज्यों राजस्थान, मिजोरम, त्रिपुरा, इनसे होकर कर्क रेखा गुजरती है। बिहू नृत्य किस भारतीय राज्य का लोक नृत्य है? असम, अरुणाचल प्रदेश, उड़ीसा, हरियाणा। तो यह असम का लोक नृत्य होगा। सही आंसर आपका ए नंबर होगा। बिहू नृत्य यह असम राज्य का लोक नृत्य है। यह बिहू त्यौहार भी मनाया जाता है। भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? Chakravarti Rajagopalachari, Warren Hastings, Louis Mountbatten, Edward Law. तो सही आंसर होगा ए नंबर, यानी चक्रवर्ती राजगोपालाचारी यह भारत के अंतिम गवर्नर जनरल थे। निम्नलिखित मंदिरों में से किस यूरोपीय नाविकों द्वारा ब्लैक पैगोडा भी कहा गया था? अब आपने सुना होगा इस मंदिर का नाम ब्लैक पैगोडा किसके द्वारा कहा गया था? यूरोपीय नाविक जो आए थे उन्होंने उसका नाम ब्लैक पैगोडा बोला था। तो किस मंदिर को बोला था? कोणार्क मंदिर, जगन्नाथ मंदिर, ब्रह्मेश्वर मंदिर, मुक्तेश्वर मंदिर।
सही आंसर होगा ए नंबर, कोणार्क के सूर्य मंदिर को यूरोपीय नाविकों ने ब्लैक पैगोडा कहा था। अगर बात करें जगन्नाथ मंदिर की तो यह पुरी में स्थित है। आज भर के लिए इतना ही, मिलते हैं कल प्रैक्टिस सेट 28 के साथ। तब तक के लिए मैं एक बार फिर से कहना चाहूँगा, यदि आप चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को दबा लें, दोस्तों के बीच में ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। तो मिलते हैं कल प्रैक्टिस सेट 28 के साथ।